उत्तर प्रदेश की पांच सीटों से चुनाव लड़ने वाले Raj Babbar इस बार चुनावी मैदान में हैं, गुड़गांव से हरियाणा के। बातचीत करने के लिए खुद राज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। Raj Babbar साहब, उत्तर प्रदेश की पांच सीटों से आपने चुनाव लड़ा, लखनऊ, आगरा, फिरोजाबाद, फतेहपुर सीकरी, गाजियाबाद, फिर हरियाणा क्यों आ गए?
ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया, क्योंकि बहुत लोग करते भी। कुमार साहब, दरअसल बात यह है कि मुझे, मैं आगरा में पैदा हुआ, आगरा से उमंगों भरे शहर बम्बई में गया और बम्बई में मैंने काम किया। तो मुझे सिर्फ उत्तर प्रदेश ही नहीं, पंजाब ही नहीं, पूरे देश ने, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर थोड़ा बहुत मुझे लोगों ने प्यार करना शुरू किया। तो उन्होंने दो सीटों का ऑफर दिया, एक करनाल और एक गुड़गांवा। तो गुड़गांवा इसलिए क्योंकि मेरे इमीडिएट बहुत सारे रिश्तेदार, मेरे रिश्तेदार, मेरे दोस्त यहाँ पर हैं और मैंने भी बीच में यहाँ पे कुछ जगह लेने की सोच ही रहा था और कुछ तय भी कर लिया था। तो मैंने कहा चलो, अगर यहाँ कहा ही गया है और एक छोटा सा आशियाना बनाना भी चाह रहा हूँ मैं यहाँ, और तय भी फा, फा, फाइनल भी कर लिया है, तो क्यों ना फिर मैं अगर पार्टी कह ही रही है तो मैं हरियाणा आ जाता हूँ।
राज साहब, आप कांग्रेस पार्टी में समाजवादी पार्टी छोड़ करके आए थे और आज वक्त का पहिया घूमा है, समाजवादी पार्टी और कांग्रेस का गठबंधन है देश भर में, तो इसको कैसे देखते हैं?
मैं बिल्कुल नहीं छोड़ के आया था। दरअसल मेरी शुरुआत ही राम मनोहर लोहिया से समाजवादी युवजन सभा से हुई है। उन्नीस सौ सड़सठ में जेल भी गया जब विद्यार्थी जीवन में, तो मेरी मैं एक सोशल सोशलिस्ट एक्टिविस्ट रहा हूँ अपने उस ज़माने से भी। समाजवादी विचारधारा मेरी अपना एक मूल विचारधारा है और ये विचारधारा कांग्रेस में अगर आती है तो ये विचारधारा तो प्रियम्बल है कांग्रेस पार्टी और इस समाजवाद को सबसे पहले अवार्ड सम्मेलन के अंदर अशोक मेहता जी को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ही ज्वाइन कराया था तो और श्रीमती गांधी ने, इंदिरा गांधी जी ने, तो इस समाजवाद को तो बहुत ही आगे अग्रिम किया। और मैं अगर समाजवादी पार्टी से अगर मुझे किन्हीं वजह से मुझे ये कहा गया कि मेरी मेरी वहाँ ज़रूरत नहीं है, तो कांग्रेस ने मुझे अपनाया और अब मैं यहाँ हूँ तो यहीं रहूँगा। मैं कहाँ जा हाँ, तो मेरे मेरे बच्चे हैं, मेरे भाई है, मेरा मेरे परिवार है वो भी, और ये तो आज भी बिल्कुल मुझे मैं, मेरे भतीजे हैं और मेरे परिवार के हिस्सा हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं।
अब गठबंधन है दोनों का। अखिलेश यादव सर, एक सवाल और है कि जिस तरह से आप चुनाव मैदान में जा रहे हैं, लेकिन प्रधानमंत्री की ओर से नारा दिया गया है कि बीजेपी 370 पार, एनडीए अब की बार 400 पार, तो घबराहट होती है।
देखिए, लोकतंत्र के अंदर इस तरह के नारे जो हैं शक पैदा करते हैं, भय पैदा करते हैं, डर पैदा करते हैं। आप जनता पे भरोसा नहीं कर रहे हैं और आप अपनी तूती खुद ही बजा रहे हैं 400 पार की। लेकिन जमीन जो है वो कुछ और कह रही है। जमीन कह रही है कि 5 न्याय और 25 गारंटियों के लिए हम तैयार हैं, लेकिन 400 पार में हम जो है अपने ऊपर किसी तरीके का ये नहीं चाहते हैं कि कल को हमारे संविधान में बदलाव आए। हमारी जो मूल जो हमारा एक जो एक हमारे पास हथियार है समाज में जीने का, वो भी हमसे छिन जाए। और ये भय नहीं है, बल्कि ये बार बार दिख रहा है। जब कभी ईडी आती है, जब कोई आवाज़ उठाता है तो ईडी और सीबीआई चली आती है। तो खुद ही जो सबसे बड़ा मुद्दा है वो उसको ना कहकर कुछ और मुद्दे ले आते हैं।
सर, वो कह रहे हैं कि जो कांग्रेस का घोषणा पत्र है उसमें मुस्लिम लीग की छाप है, कांग्रेस पार्टी सत्ता में आएगी तो सबका मंगलसूत्र तक महिलाओं का ले लेगी, दो घर हैं तो एक घर ले लेगी, दो गाड़ियां हैं तो एक गाड़ी ले लेगी और मुसलमानों को सब दे देगी।
वाह! और आप सोचते हैं जनता मान लेगी? जनता इन बातों पर यकीन कर लेगी जिस जिस साठ साल पैंसठ साल जिस पार्टी ने जो है सरकार चलाई हो, कांग्रेस पार्टी ने, और ना उसने किसी के मंग, किसी माँ के, किसी बहन के, किसी बेटी के मंगलसूत्र को हाथ लगाया हो, और बल्कि मंगलसूत्र की छोड़िए साहब कि किसकी किसकी किसके अधिकार से अधिकार ले लिया हो, बल्कि अधिकार देने का काम किया है। चाहे वो सूचना का अधिकार हो, चाहे वो भोजन का अधिकार हो, चाहे वो शिक्षा का अधिकार हो, वो तो अधिकार देने वाली पार्टी है भाई, छीनने वाली नहीं है।
वो कह रहे हैं कि अमित शाह ने भी कहा है कि कांग्रेस पार्टी आएगी तो वो मुस्लिमों को एससी, एसटी, ओबीसी का आरक्षण दे देगी।
क्या ऐसा हो सकता है? क्या ऐसा हो सकता है? क्या चाहे मुसलमान इस्लाम में, रह, में मानने वाले हों, चाहे सिखिज्म मानने वाले हों, चाहे क्रिश्चियनिटी मानने वाले हों, उनके धर्म में तो इक्वालिटी है भाई। ये कैसे हो सकता है? जो भी होगा, ये चीज़ें को कह के सिर्फ अपने आप को जो लोगों में एक भ्रम पैदा करने वाली बात थी, और कांग्रेस पार्टी भ्रम नहीं फैलाती।
कहा जा रहा है कि बहुत मजबूत कैंडिडेट हैं, राव इंद्रजीत सिंह पांचवी बार जीते हैं।
मैंने कहा, मैं तो कहा मैं बहुत कमजोर कैंडिडेट हूं, मैं मजबूत के सामने कोई लड़ने थोड़ी आया हूं, मैं तो जनता के पास में आया हूं भाई। मेरा तो ना कोई परिवार का बैकग्राउंड है, ना मेरा कोई इतनी ऊंचाई है, ना मेरा कोई बड़ा नाम है, मैं तो सिर्फ मामूली प्रजा हूं भाई। और मैं प्रजा के नाते आया हूं कि प्रजा की जो समस्याएं हैं, अगर वो गुड़गांव की प्रजा की समस्याएं जो हैं वो पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल में जो भी रहे हैं, अगर उन्होंने ख़त्म कर दी तो मुझे वोट मत देना। अगर मैं वो समस्या अगर वो अभी भी बरकरार हैं तो मुझे भी आजमा कर देख लो, मुझे भी वोट दे के देख लो।
अच्छा, ये आखिरी सवाल है मेरा। ये मान लें अब कि आप चुनाव लड़ रहे हैं, आनंद शर्मा भी चुनाव लड़ रहे हैं, हुड्डा साहब भी अब पूरी तरह सक्रिय हैं, दीपेंद्र हुड्डा चुनाव लड़ रहे हैं, तो जी ट्वेंटी थ्री अब खत्म हो गया।
भाई साहब, आप ये कहिए कि कांग्रेस पार्टी थी, कांग्रेस पार्टी है और कांग्रेस पार्टी रहेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया टीवी नाइन से बात करने के लिए। तो ये थे Raj Babbar.